हलो दोस्तों गूड मॉनिंग नमस्कार रादे रादे जैसी किष्णा मेरे प्यारे दोस्तों और दोस्तों आप सब कैसे हैं उमीध करते हूं कि आप सब लोग ठीक हूंगे खूस होंगे और बहुत मस्त हूंगे तो यह तीज का दूसरा दिन यानि की मंगलवार का है वीडियो यह करीब 10 बजे के करीब का है वीडियो तो यहाँ पर गेहूं मिला था थोड़ा सा रासन का 10 किलो करीब तो उसमें बहुत घून लगे थे तो मम्मी कहीं कि इसी को धोड़ तो बस वही में धोने लगी थी कि इतना ज्यादा इसमें घून लगा था अगर इसमें घून पड़ा है तो बाकी का जो भी गेहूं रखा है तो सब में पढ़ जाएगा घून तो बस मम्मी कहीं से धोड़ और धूप खुब तेज निकली तो और यहां पर जब तक घ्या हूं सब धूल रहे थी तब तक मैं मसीन में कपड़ा भी लगा दी तो यहां पर देखिए कपड़ा हो गया था आधा खपड़ा हो गया था आधा हो रहा गया था तो अरही हो लगा दी थी बाकी कपड़ा जितना कपड़ा मेरा धूल गया था तो उसे में सब सूखनेकलिस में डाल दी थी और फिर इसे में ले जाओंगे च्छत पर पहले जाओंगे गेहूं फैला आओंगी और देखी ना कि इतनी ज्यादा धूप थी ना कि मेरे से बर्दा से हो रहा सब्सस्क्राइण युट्री छिवा के वाइपर सार काथ्यान कि आप दाने में दो अधिल्jang करा कपड़ा ड़ा ले खिए द euros कर दे लास। यहीं एस पढ ही सिलीपर पहनके तिसनी जादा प्एर जल गा था कि दो देखिए मैं छेत पर गए हूँ और कपड़ा फैला के आ गई हूँ और बाकी का कपड़ा वहां पर देखिए भी लगाई हूँ और ना बुखुच ज्यादा गर्मी है अच्छा सब्सक्राइब करते हैं तो चलिए अब और काम है नहीं की इसाथ कि आपको मेरा ब्लॉक कैसा लगता है चलिए अब कपड़ा पड़ा दूर लूंगी तो उसके बाद फिर मैं खाना पीना भी बनाओंगी तो आप लोके साथ सेयर करूंगी और आज आप लोग को मतलब अब साम को जैसे यहां पर तीज की दूसरे दिन भी खाना बनता है जैसे पूरी कचोड़ी यह पिर जो भी आप लोको मौन है तो बनता तो देखो इतनी समय तो नहीं बनाओंगी क्योंकि कर रात में भी बना था अब बनाना होगा तो साम को ही बनाओंगी जो बनाना होगा त आपोग वीडियों पूरा बने रहिएगा कि आने-अले वीडियों में आप लोक अच्छी रेशी पी है और बाकी तो मेरा होम रूटीन आप लोग देखते हैं आप लोग देली का तो सबही हो पता है क्या चांण रहता है सबी औरतों और यही काम रहता है जाडू पोछा ब और उसके बाद ना फिर देखी मैं सुबह भीगोती थी थोड़ी से उर्दी की दाल करीब डेड़ पाओ के करीब थी यह उर्दी की दाल तो बस उसे चल रही थी धोर ले रही थी अच्छे से क्योंकि इसमें बूज सिटकी रहती हैं और छिलके वाली उर्दी की दाल थे आड़ू सोचीं कि जब तक क्योंकि ना मैं इसली जल्दी से कर रही थी कि लाइट का कोई भरोसा नहीं रहता है लाइट कप कर जाए और इसमें देखे दुपहर में बारीस भी हुई थी तो बस यही मौसम भी बहुत ज्यादा खराब है इसमें बारीस तो खेरतनी नहीं व मौना तहटन तब तक तो बड़तन लेते हैं यहां पर देखी इस तरह से मैं थोड़ा थोड़ा पानी लेकर उफानी के साथ जो डाल रहता है तो यह पीछे कर के ऑब बाके किसमें जितनी भी षिटकी रहे तो सब थाली में ही रह जाती और सिटकी रहती बीए क्योंकि बजार से जब दाल लेया तो इसमें काफी सिटकी निकल जाती है अब बहुत बड़ी बड़ी इसमें कम सकम 6-6 सिटकी निकली थी कंकर यानी यह देखिए ऐसे करने थे ना सम नीचे बैठ जाता है इसमें और इसने के लिए इसमें मैं ले लोंगी सॉंभ और जीरा में आप लोको नहीं दिखा सकी थे जीरा क्यर में भूल भी गई थी तो जीरा इसलिए बाद में डाली थी तहां पर देखिए थोड़ा धाल लेकर पीस लेरी भीए और पानी बहुत हलका सा डालोंगी और मीकसर में द ैंते ने जैनेे से प्रभारों करें पीश्रेट नीजिती क्योंकि बहुत पतला रख देंगे तो बहुत ज्यादा तेल सोखेगा ते देखिए इतना गाढ़ा रखी तो इसे मैं आदा घंटा के लिए छोड़ दूंगे तो काफी अच्छे से फूल जाएगा बाकी का इसका समय अच्छे से साफ कर ले रिए इसका मिक्सर का जार और उस सरकी और उसके बात में कर लूँगी चोटी और चोटी उटी करने बाद फिर और जो भी काम रहता चुट मुट घर का काम तो कुछ ना कुछ लगा ही रहा था ऐसी बात नहीं है अगर सोचो ना काम है तो काम रहता अगर ना सोचो तो कुछ नहीं तो यहां पर देखिए फि बाद फिर में चलूँगी और हाँ कल मैं जो कान का अपना उतारी था तो मैं सुची पहर लें तो इसने भी अच्छे से मत्री से मत्री और आप लोग समझी गए हैं तो कि मैं क्या रही हो और नए कि समझी आप लेगी जा तो पूरा दें समझ जाएगा चले पर दें चले पर यहिसी में मत्री होंगी जाएख समय छांविकर एंसमें नहीं हो यहीं है तो टारी को अच्छे से मत्री ने के बाद ना उसके याद फिर मेरा भूज लोघु ए थोड़ा साझी रहा है कर लोंगे काफी अच्छे से यहां पर देखिए में थ्वासा जीरा अच्छे से भून ले रही हूं अब बस में इसमें बहुत ताम जाम सने बनाओं में दम साधे में ही बनाओं गी ताकि कम अधर में रता पस उसी समान में बन जाएगा तेहां देखिए मेरी उर्दी की दाल कर देखिए में अच्छे से फूल गया है तो यहां पर देखिए फूल गया है तो यहां पर देखिए फूंसे जीरा में फूल गया है तो यहां पर जब जीरा अच्छे से भून गया था न तो उसे दो मिनोट ठंडा करने बाद फिर यहां पर देखिए टेबल पर ही में बेलंस अच्छे से क्रश कर ले रही थी और टेबल मेरा हमेसा साफ रता है ना तो कोई जूठा रहता है ना ही कोई गंदगी रहती क्यू अच्छे कर लें और यहां देखिए प्रिंसी गिर गई है आंगन में आपर प्रिंसी गिर गई इसना तो बस मैं उसे खड़ा करने कोई करें कि तो सब्सक्राइब में हलका सब्सक्राइब लग गया था और जब हड़ी में लगता है तो काफी ज्यादा दर्ध होता है तो बस वहीं मैं इसको अच्छे से कर रहे थे और रो रही थी खूँ वह मैं कहीं सांथ होजा ज्यादा चोट नहीं आई है कि यहां पार आप लगा अभर्व जयादा नहीं लगा थोड़ा सब्सक्राइब कर देखिए कर दो कर दुकिए इन देखिए को यहां पर हड़ी पहल लग गया एविर है चला भी कुछ लगा दूनगी नग यहां पर जो दही अच्छे से में फेट के रखी थी तो उसे सब एक शाय कले ती और यहां पर भगोने में ले ले रही हुद्वास पानी ठंधा और इसी में मैं डाल दूंगी साधा लमक और उसके बाद फिर देखी में ले लूंगी कड़ाई इस कड़ाई में न कले सब पू और यहां पर देखिए मेटा जो यह पूर्दी की दाल थी ना काफी अच्छे से फूल गया था तो बस वही देखिए मैं भी इसे पानी में आप लोगों को चेक करके दिखा देखिए कितना यह उपर आ गया है देखिए और इसकी ना यही कॉलिटी है कोई बेसन हो चाहे को पानी में डाल के चेक करें तो काफी अच्छे से ऊपर आ जाता है तेहां पर देखिए मैं गोला गोला छोटा छोटा से इस तरह से डाल दे रही थी इसका पकोड़ी टाइप का और मैं बना रही हूं दही वड़ा एदम जैसे मम्मी लोग पहले बना थी तितम सिंपल में द आप था तेहां पर देखिए एक बार का मेरा अच्छे से चान गया तो तो इसे में निकाल ले रही और फिर वही जो नमक का पानी रखा न तो उसी में डालूंगे पहले मैं इसे करहाई में डाल क्योंकि ना मिया तेल काफी अच्छे से गरम हो गया है और दो तीन बार के ल सब्षान डाल दूंगी में ज्यादा नियुक्त एक मिनट के छोड़़न के ज्चासे नहीं ठीकोन खूटिए लेंसे पर धिर थसे को लुचकत की निकलते अच्छे सब्सक्राइब ईंदर एक बड़े तक प्रोल को नहीं के छिए गाए संट और समयक कश्राइब note पानी तो सभी सो मला अपने अंदर ले लेगा तो इसके वाज़ से इसके में काफी अच्छा फ्लीवर आ जाता है और इसे ना मैं आदा खुलता देगां तो इसे काफी अच्छे सब्सक्राइब और देखिए आप लोगों के तोड़ के दिखाती हूं यह देखिए यह देखिए कितना अंदर से फुला हुआ है देखिए एदम फुला फुला इदम क्रिस्पी बॉल बना है अब इसे बार में अच्छे से सर्व करूंगी जैसे मीठी चत्नी उपनी तो नहीं बनाई हूं लेकिन बस ऐसी चलिये वेदेए कि अच्छे से पुरा सोख लिया है अब में असे निकावती हूं आप यह द्धी देखिए अलग देखिए अलग निस्टनी तो अपने भीयात लेकिनी जीरा का पावडर धुनेवे जीरा का लाल मिर्च पावडर थोड़ी सी लाल मिर्च पावडर चुटकी परोबर नमग पावडर चतनी नहीं बनाएं तेलीजी आपने खाये और देखिए कितना सॉप्ट बना है यह देखिए बहुत ज्याद रहें पिंजी आपिटा फेटा यहां अच्छा है बताव सबसे अच्छा है बहुत यह अच्छा बनाएगा है तो दोस्तों आज की रेसिपी आप लोगो कैसी लगी कि कमेंट में जरूर आप लोग बताना और चैनल को लाइक, सस्क्राइब, सेयर करना मत भूलना और सस्क्राइब बगल में बेल आइकन को जरूर दबाना तो चलिए दोस्तों बाज का वीडियो में ही पर एंड करती आप सबसे अगले वीडियो मिलूंगी तब तक कि लिए बा आप नएट